हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप? आशा है आप सब स्वस्थ होंगे। आज हम कक्षा पाँच का पाठ ग्यारह, चावल की रोटियों के प्रश्न उत्तर करेंगे। और इससे पहले जो पाठ किए थे, उनका, उनके लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिए गए हैं। प्रश्न एक, नाटक की बात। नाटक में हिस्सा लेने वालों को पात्र कहते हैं। जिन पात्रों की मुख्य भूमिका होती है, उन्हें मुख्य पात्र, और जिनकी भूमिका ज़्यादा महत्वपूर्ण नहीं होती है, उन्हें गौण पात्र कहते हैं। बताओ इस नाटक में कौन कौन मुख्य पात्र हैं और कौन कौन गौण पात्र हैं? उत्तर, नाटक में कोको, मीमी और तिनसु मुख्य पात्र हैं। वहाँ, वहीं नीनी और उबातुन गौण पात्र हैं। अगला प्रश्न, पात्रों को जो बात बोलनी होती है उसे संवाद कहते हैं। क्या तुम किसी एक परिस्थिति के लिए संवाद लिख सकती हो? संवाद डायलॉग्स। इसके लिए तुम टोलियों में आकर काम कर सकती हो। टोलियाँ टीम। उदाहरण के लिए खो खो या कबड्डी जैसा कोई खेल खेलते समय दूसरे दल के खिलाड़ियों में बहस। बच्चों, इसका उत्तर आप अपने विवेक से भी लिख सकते हैं, लेकिन आपकी सुविधा के लिए एक उत्तर आपको बताया दिया जा रहा है। पहले दल के सदस्य तुम्हारे खिलाड़ी आउट हैं। दूसरे दल के सदस्य किस तरह आउट है? पहले दल के सदस्य, क्योंकि इसकी सांस टूट गई थी। दूसरे दल के सदस्य नहीं, इससे पहले अपने पाले में आ गया था। पहले दल के सदस्य, तुम झूठ बोल रहे हो। दूसरे दल के सदस्य, बहस मत करो और खेल खेलना शुरू करो। अगला प्रश्न प्रश्न संख्या तीन। क्या कभी आपने कोई चीज़ या बात दूसरों से छिपाई है या छिपाने की कोशिश की है? उस समय क्या हुआ था? उत्तर, बच्चों ऐसे एक झूठ बोलने के लिए कई बार झूठ बोलने पड़ते हैं। इसका उत्तर इस प्रकार है। एक बार मेरा एक मित्र मुझसे कहानियों की पुस्तक मांगने आया। मैं उसे पुस्तक नहीं देना चाहता था, इसलिए मैंने वह पुस्तक तकिए के नीचे छुपा दी, लेकिन वह वहीं पर बैठ गया। तब मैंने चुपके से पुस्तक निकालकर मेज की दराज में रख दी। कुछ समय बाद मेरा मित्र दराज खोलने लगा, तब मैंने उसे बड़ी मुश्किल से बहाना करके बाहर भेजा। प्रश्न संख्या चार। कहते हैं, एक झूठ बोलने के लिए सौ झूठ बोलने पड़ते हैं। क्या तुम्हें किसी कहानी पढ़कर ऐसा लगता है? कहानी की मदद से इस बात को समझाओ कि बच्चों एक झूठ बोलने के लिए सौ झूठ बोलने पड़ते हैं। उत्तर, हाँ, हमें कहानी में ऐसा लगता है कि एक झूठ बोलने के लिए कई झूठ बोलने पड़ते हैं। नीनी और मिमी से चावल की रोटियाँ बचाने के लिए कोको झूठ बोलता है। इसके लिए वह रेडियो रेडियो के खराब होने, अपना पेट भरा होने, मुंह हाथ धोने, कमरे में चूहा होने, रोटियां खा लेने तथा माँ को एलर्जी होने जैसे झूठ बोलता है। तो बच्चों देखा आपने, एक झूठ बोलने पर आपको बहुत सारे झूठ बोलने पड़ते हैं, इसलिए एक बार सच बोलना ही ठीक है। कोको की माँ उसके लिए चावल की रोटियाँ बनाकर रखी थी। भारत के विभिन्न प्रांतों प्रांतों में, प्रांतों स्टेट राज्य अलग अलग तरीके से इस्तेमाल किया जाता है। भोजन के हिस्से के रूप में भी, नमकीन और मीठे पकवान के रूप में भी। तुम्हारे प्रांत में चावल का इस्तेमाल कैसे होता है? घर में बातचीत करके पता करो और एक तालिका बनाओ। कक्षा में अपने दोस्तों की तालिका के साथ मिलान करो तो पाओगे कि भाषा, कपड़ों और रहन सहन के साथ साथ खान पीन की दृष्टि से ही भारत अनूठा है। बच्चों, यहाँ पे हम दिल्ली प्रांत लेते हैं। दिल्ली प्रांत प्रांत दिल्ली। चावल का प्रयोग भोजन के लिए, जो आप फीका चावल खाते हैं दाल चावल के साथ, मीठे पकवान बनाने के लिए, नमकीन चावल बन, पकवान बनाने के लिए, नमकीन चावल हो सकता है, चावल की कोई और डिश हो सकती है, रोटियाँ, इडली, डोसा बनाने के लिए और खिचड़ी बनाने के लिए। इस तरह एक चावल है, उसका प्रयोग अनेक तरह के व्यंजन या पकवानों में किया जा सकता है। व्यंजन या पकवान, डिश। अगला प्रश्न, अपनी तालिका में से चावल से बनी कोई एक खाने चीज बनाने की विधि पता करो, उसे नीचे दिए गए बिंदुओं के साथ बिंदुओं के साथ में लिखो। बच्चों, इसका उत्तर आप अपनी माताजी से पूछकर भी लिख सकते हैं। आपकी सुविधा के लिए एक उत्तर बता दे रहे हैं। उत्तर, खीर। हम कौन सी चीज़ बनाएंगे? खीर। सामग्री, चावल, दूध, चीनी, मेवे। तैयारी, चावल साफ करना, धोना, मेवों को बारीक काटना। विधि विधि तरीका बनाने का मेथड। पहले दूध आंच पर कढ़ाई में रखें, फिर कुछ देर बाद उसमें चावल डालें, कुछ देर हिलाते रहें और पकने दें। उसमें चीनी डाल दें, कटे मेवे भी डाल दें। अब गरम गरम परोसें। कोको के माता पिता धान लगाने के लिए खेतों में गए। कोको की माँ ने उसके लिए चावल की रोटियाँ बनाई। एक ही चीज़ से विभिन्न रूपों में अलग अलग नाम हो सकते हैं। नीचे कुछ शब्द दिए हैं, उनमें अंतर बताओ। देखो, चावल के अलग अलग रूप कौन से हैं? चावल, धान, भात, मुरमुरा, चिवड़ा। चावल, धान से निकला हुआ दावल चावल कहलाता है। जो धान से दाना निकलता है उसे क्या बोलते हैं बच्चों? चावल। धान, छिलका चढ़ा चावल धान कहलाता है। भात, जो हम खाते हैं दाल के साथ, उसे भात कहते हैं। पके हुए चावल को भात कहते हैं। मुरमुरा, धान को भूनकर मुरमुरे बनाए जाते हैं। चिवड़ा, धान को भिगोकर कूटने से और पीसने से चिवड़ा बनता है। अब देखो, इस तरह इसमें दाल की अलग अलग वैरायटी दी गई है। साबुत दाल, धुली दाल, छिलका दाल। साबुत दाल बिना छिलका उतारे या बिना टूटी दाल साबुत दाल कहलाती है। धुली दाल बिना छिलके की दाल को धुली दाल कहते हैं। छिलका दाल।
टूटी हुई लेकिन छिलके वाली को छिलका दाल कहते हैं, जो दो पीस में होती है लेकिन उस पर छिलके चढ़े होते हैं। गेहूं से बच्चों क्या क्या बनता है? गेहूं से दलिया, आटा, मैदा, सूजी। उत्तर गेहूं। गेहूं के साबुत दानों को गेहूं कहते हैं। दलिया, गेहूं को मोटा मोटा पीसकर दलिया बनाया जाता है। आटा, गेहूं को पीसकर आटा बनाया जाता है। मैदा, गेहूं को बारीक पीसकर, बिल्कुल महीन पीसकर मैदा बनाया जाता है। सूजी, गेहूं या जौ आदि को पीसकर दरदरा बारीक गोल गोल पीसकर मैद सूजी बनाई जाती है। इस प्रकार बच्चों आपने देखा एक चीज़ से बहुत सारी चीज़ें बनाई जाती हैं। बच्चों अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे अभी सब्सक्राइब करें। और हाँ, धन्यवाद बताने के लिए कि फसलों के त्यौहार के प्रश्न उत्तर नहीं किए हैं, वो अगले वीडियो में करेंगे। Bye bye.